नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल ssc exam warriors में। दोस्तों RRB NTPC के एग्जाम चल रहे हैं, लगातार रिव्यू आप लोगों को मिल रहा होगा RRB NTPC के एग्जाम के रिगार्डिंग। यहाँ पर कैंडिडेट का जो ATTEMPT रेट है ये 90 प्लस भी जा रहा है, 85 प्लस भी ATTEMPT रेट जा रहा है, क्योंकि अभी आप लोगों की जो शिफ्ट चल रही है ये इजी टू मॉडरेट लेवल की शिफ्ट चल रही है। अभी तक मैंने आप लोगों को जितने भी रिव्यू प्रोवाइड कराए हैं, किसी भी रिव्यू में आप लोगों का हार्ड लेवल का कोई भी एग्जाम नहीं आया था। अभी तक आप लोगों के जो एग्जाम है काफ़ी ज़्यादा ईजी आ रहे हैं, मॉडरेट लेवल तक के आ रहे हैं। मॉडरेट लेवल भी नहीं कहा जा सकता, इजी टू मॉडरेट लेवल के एग्जाम आप लोग के कराए जा रहे हैं, जिसमें आप लोग का जो कैंडिडेट्स है काफ़ी ज़्यादा ATTEMPT कर रहे हैं। इस कारण से जो शिफ्ट जिन कैंडिडेट्स का अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक है कि उनका ATTEMPT रेट कितना हो जिससे वो सिलेक्शन ले सकें। यहाँ पर देखिए दोस्तों, NORMALISATION प्रोसेस और नेगेटिव मार्किंग दो आप लोग को जो दो फैक्टर्स हैं जो आप लोग का डिपेंड करेंगे आप लोग के सिलेक्शन प्रोसेस में, क्योंकि यहाँ पर आप लोग का NORMALISATION काफ़ी ज़्यादा दिया जाता है। रेलवे के एग्जामों के अंदर NORMALISATION बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर आप लोग की नेगेटिव मार्किंग भी 1/3 होती है, तो इस कारण से नेगेटिव मार्किंग भी काफ़ी इंपैक्ट डालती है। तो अपना ATTEMPT रेट बहुत ढंग से कीजिएगा, उसके बारे में भी डिटेल बताएंगे आप लोगों को। साथ में NORMALISATION जो होता है वो किस तरीके से दिया जाता है, किस तरीके से आप ATTEMPT करें कि ज़्यादा से ज़्यादा NORMALISATION आप लोग को दिया जाए, क्योंकि आप लोगों को डिपेंड करता है ATTEMPT रेट पर, एक्यूरेसी पर, ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, कुछ शिफ्ट आप लोग की हार्ड भी होंगी, कुछ शिफ्ट आप लोग की ईजी भी होंगी, कुछ शिफ्ट ऐसी भी होंगी अगर आप लोग हार्ड शिफ्ट में अच्छा स्कोर कर देते हैं तो आप लोग के जो मार्क्स है वो 100 प्लस क्या 120 प्लस भी आप लोग के मार्क्स मिल सकते हैं, जैसा कि ग्रुप डी वाले एग्जाम में हुआ था। यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ स्कोर कार्ड दिखा रहा हूँ जिससे आप लोगों को डिटेलली बता सकूँ कि NORMALISATION किस तरीके से दिया जाता है और किस कारण से कुछ कैंडिडेट्स को ज़्यादा से ज़्यादा NORMALISATION मिला, कुछ कारण से किसी कैंडिडेट को कुछ भी NORMALISATION नहीं दिया गया था। यहाँ पर देखिए अजमेर की ये एक शिफ्ट है, ये अजमेर के कैंडिडेट्स हैं, 100 जो है इनके क्वेश्चन से एक क्वेश्चन इनका ड्रॉप आउट किया गया था, इसलिए 99 में से इनका जो है क्वेश्चंस काउंट किए गए थे। 88 इनका ATTEMPT रेट है और इनको जो करेक्ट आंसर्स हैं 76 है। इस कारण से इनका जो टोटल, अ, स्कोर बनता है वो बनता है 72.722, ये 100 में से है। इसके बाद देखिए इनका जो इस पॉइंट पर आप लोगों को NORMALISATION दिया जाता है टोटल 100 में से, तो टोटल 100 के बाद इनका जो NORMALISATION दिया गया है 77 पॉइंट इनके जो है मार्क्स हो गए हैं, यानी इनको जो NORMALISATION मिला है 4 पॉइंट समथिंग का NORMALISATION मिला है, या, यानी समझ लीजिए 5 मार्क्स का इनको NORMALISATION दिया गया था। तो इतने इनको NORMALISATION मिले हैं। देखिए ये आप लोगों के कम NORMALISATION में आता है, 5 से 10 से 15 तक NORMALISATION आप लोगों को ईजिली मिल जाता है। आप लोगों की शिफ्ट किस तरीके से होती है उस तरीके से आप लोगों को NORMALISATION मिल जाता है। लेकिन आप लोगों को जो अच्छे NORMALISATION मार्क्स रहेंगे वो किस तरीके से होंगे वो भी आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले देखिए इलाहाबाद कैंडिडेट है, इनका आप लोगों को थोड़ा बता देता हूँ किस तरीके से इनको NORMALISATION था। ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर इनके जो टोटल मार्क्स हैं और प्रोरेटेड मार्क्स हैं वो सब देख सकते हैं आप लोग। इनका जो 100 में से मार्क्स थे 72.66 थे। इसके बाद इनको जो NORMALISATION मिला है 73 इनके मार्क्स हुए हैं, यानी इनको जो NORMALISATION हुआ है 1.10 का NORMALISATION इनको दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इनको कितना कम NORMALISATION मिला है, सिर्फ 1.10 मार्क्स का NORMALISATION मिला है।
इससे भी कम NORMALISATION दिया जाता है दोस्तों, उसके बाद मैं ज़्यादा NORMALISATION भी बताऊंगा। इससे कम NORMALISATION आप लोगों को पहले दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं कैंडिडेट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कोर कार्ड है आप लोगों के लिए, इसको समझ लेंगे तो आप लोग NORMALISATION फैक्टर को अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। देखिए दोस्तों, ये टोटल ATTEMPT रेट है कैंडिडेट का। यहाँ पर इनके टोटल करेक्ट आंसर देख सकते हैं, रॉन्ग आंसर देख सकते हैं। फिर इसके, इसके बाद 97 में से जो इनके मार्क्स हैं वो 49 बने हैं। इसके बाद आप लोग जब इसको डिवाइड करेंगे और मल्टीपल बाय 100 करेंगे तो आप लोग के मार्क्स आ जाते हैं 50 मार्क्स इनके जो कैंडिडेट के 100 में से हैं, 50.51 यानी 50.51 मार्क्स इनके हैं। इसके बाद इनका नॉर्मलाइज स्कोर देख सकते हैं आप 50.51 यानी 0.1 का भी NORMALISATION दिया गया है, प्लस 0 का NORMALISATION को दिया गया है 0.00 का, इतना NORMALISATION को मिला है क्योंकि इन कैंडिडेट को बिल्कुल भी NORMALISATION मिल, नहीं मिला है। इसका फैक्टर आप लोग समझ लीजिएगा। देखिए आप लोग का जब NORMALISATION होगा तो शिफ्ट को कुछ शिफ्ट ऐसी होंगी जिसमें बिल्कुल भी NORMALISATION होगा, क्योंकि उस शिफ्ट को कंपेयर कर कर सभी शिफ्टों को NORMALISATION दिया जाएगा। तो ये वो शिफ्ट थी जिसको कंपेयर कर कर सभी शिफ्टों को NORMALISATION दिया गया था। सबसे ईजी शिफ्ट को लिया जाता है इसमें, ईजी के आप लोग एवरेज को लिया जाता है। इसके बाद जो मॉडरेट शिफ्ट है इसके एवरेज को लिया जाता है और हार्ड शिफ्ट के एवरेज को लिया जाता है। इस तरीके से NORMALISATION होता है। सभी शिफ्टों के अंदर NORMALISATION अलग होता है, कैंडिडेट्स को भी अलग अलग NORMALISATION मिलता है। एक ही शिफ्ट के अंदर आप लोग के जितने भी कैंडिडेट हैं सभी को अलग अलग NORMALISATION फैक्टर्स होते हैं। इसमें एक्यूरेसी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर, इस कारण से एक्यूरेसी आप लोगों की डिपेंडेंस करती है। लेकिन हाँ, जो पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है उनमें एक्यूरेसी डिपेंड नहीं करती है, ना ATTEMPT रेट डिपेंड करता है। लेकिन आरआरबी के अंदर आप लोगों की नेगेटिव मार्किंग है, वो वन बाय थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है, इस कारण से डिपेंड डालती है। तो इन कैंडिडेट्स को बिल्कुल भी NORMALISATION नहीं मिला था। फिर बात करते हैं इस शिफ्ट की। यहाँ पर आप लोग देखिए टोटल जो ATTEMPT है इन 98 ATTEMPT है इन कैंडिडेट्स के। टोटल जो आप लोग के करेक्ट आंसर है 65 है, रॉन्ग आंसर आप लोग देख सकते हैं सिक्सटी थर्टी थ्री है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है इनके ATTEMPT जो रॉन्ग आंसर है काफ़ी ज़्यादा ATTEMPT है, 33 क्वेश्चन इनके जो है रॉन्ग आंसर है। तो ये वो कैंडिडेट्स माने जाते हैं 33 ATTEMPT में जो ज़्यादा से ज़्यादा जो है तुक्के मार के आते हैं। तो इनके जो है 33 क्वेश्चन रॉन्ग है। इसके बाद इनके 99 में से एक क्वेश्चन को इग्नोर किया गया था, 54 मार्क्स इनके बन रहे थे। इसके बाद 100 में से इनके जो मार्क्स थे ये चौवन पॉइंट चौवन मार्क्स हैं। अब देख सकते हैं इनको नॉर्मलाइज स्कोर कितना दिया है। नॉर्मलाइज स्कोर इनको जो है 88.16 इनको नॉर्मलाइज स्कोर है, यानी इनको जो NORMALISATION में मार्क्स दिए गए हैं ये 34 मार्क्स इनको NORMALISATION में प्रोवाइड किए गए हैं, या 33 पॉइंट समथिंग मार्क्स इनको प्रोवाइड किए गए हैं NORMALISATION के अंदर। आप देख सकते हैं कि 33 रॉन्ग आंसर्स करने के बावजूद भी इनको 34 मिले हैं। तो ये शिफ्ट में अगर कोई कैंडिडेट टोटल, अ, जो रॉन्ग आंसर है वो कम करके आया है तो उसको 50 प्लस या 45 प्लस मार्क्स भी दिए गए हैं, अगर उन्होंने ATTEMPT जो क-, क-, रॉन्ग आंसर है वो कम किए हैं। कि रॉन्ग आंसर पे भी डिपेंड करती है। ज़्यादा रॉन्ग आंसर करने के बावजूद भी इन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो गया, 88 मार्क्स इनके हो गए और यहाँ पर इनको जो है सिलेक्टेड कर लिया गया था। और आज ये जो है जॉब भी कर रहे होंगे अगर ये मेडिकली फिट होंगे तो, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्कोर था, इतनी, इतना स्कोर किसी भी आप लोग का रीजन का नहीं गया था। और आगे बात करते हैं तो 109 मार्क्स हैं, एक कैंडिडेट हैं चंडीगढ़ से। इस तरीके से भी मार्क्स आते हैं क्योंकि हार्ड शिफ्ट में आप लोग परफॉर्मेंस अच्छा करोगे तो आप लोगों को वहाँ पर भी NORMALISATION मिलेगा।
यहाँ पर भी आप लोगों को NORMALISATION काफ़ी अच्छा मिलेगा और यहाँ पर जो आप लोगों के मार्क्स हैं ये 109 प्लस क्या 1030 प्लस भी हो सकते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है किस तरीके से NORMALISATION फैक्टर है, कितना NORMALISATION उस शिफ्ट को दिया गया है। अगर किसी कैंडिडेट्स ने हार्ड शिफ्ट के अंदर 95 ATTEMPT किया है, उस शिफ्ट को अगर 45 NORMALISATION दे दिया जाता है तो यहाँ पर 140 मार्क्स एक्यूरेटली बन जाते हैं कैंडिडेट्स के। तो इस तरीके से भी आप लोगों के मार्क्स बनेंगे और आप लोग टॉप भी कर सकते हैं। NORMALISATION के कारण ही टॉप होते हैं कैंडिडेट्स ज़्यादा से ज़्यादा। जो ATTEMPT रेट है वो तो आप लोगों का यूँ ही रहता है। बाकी अगर कैंडिडेट्स के मार्क्स 100 प्लस भी आ रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है NORMALISATION फैक्टर पर। तो दोस्तों ये था आप लोगों का कंप्लीट स्ट्रक्चर NORMALISATION का, नेगेटिव मार्किंग का और आप लोगों के टोटल ATTEMPT रेट का। तो इससे आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिएगा कितने आप लोग ATTEMPT करने हैं। देखिए दोस्तों, आप लोग तैयारी कर रहे हैं और आप लोग मॉक टेस्ट भी दे रहे होंगे, लगातार मॉक टेस्ट आप लोग दे रहे होंगे। मॉक टेस्ट में आप लोग के 75 80 तक स्कोर हो रहा होगा जो भी कैंडिडेट्स दे रहे होंगे। कुछ कैंडिडेट्स का ज़्यादा भी स्कोर हो रहा होगा, लेकिन आप लोग का एवरेज स्कोर यही हो रहा है। तो आप लोग जब भी एग्जाम देने जाएँ तो आप लोग पहले से देख लें कि आप लोगों को कितना ATTEMPT करना है। देखिए 85 से 80 आप लोग ATTEMPT कर सकते हैं, उससे ज़्यादा ATTEMPT करने की कोशिश ना करें, क्योंकि सभी शिफ्ट इतनी ईजी नहीं आ रही है कि आप लोग 90 तक स्कोर करें, 90 तक ATTEMPT करें, क्योंकि उससे आप लोग NORMALISATION फैक्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा अगर आप लोगों की हार्ड शिफ्ट है तो। और नेगेटिव मार्किंग इसके बाद इसके ये वन बाय थ्री है तो मार्क्स काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं कैंडिडेट्स के इस नेगेटिव मार्किंग फैक्टर के कारण। तो इस कारण से कोशिश करें कि आप लोग ATTEMPT ज़्यादा से ज़्यादा ना करें, बिल्कुल भी आप लोग ATTEMPT उतना ही करें जितना आप लोग मॉक टेस्ट में ATTEMPT करता जा रहे हैं। आप लोगों को ईजी शिफ्ट लग रही है और आप लोग तुक्का भी मानना चाहते हैं, आप लोगों ने एक, एक तरीके से कोई फैक्टर अपना लिया है कि आप लोग 75 तक आप लोग कर चुके हैं क्वेश्चंस को बिल्कुल करेक्ट। इसके बाद आप लोगों को तुक्के भी मानने हैं तो आप लोग 80 से 85 के बीच तक ही ATTEMPT करें, उससे ज़्यादा ATTEMPT ना करें बिल्कुल भी। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि कम से कम आप लोगों को मिल सके किसी, अ, क्वेश्चन पर तुक्का मारने का टाइम, और वो भी आप लोग अगर 50% श्योर हैं या फिर 60% श्योर हैं तो ही आप लोग ATTEMPT करें, वरना आप लोग बिल्कुल भी श्योर नहीं है तो बिल्कुल भी ATTEMPT ना करें। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग का सही आंसर आए, तो बिल्कुल भी रिस्क ना लें इस पेपर के अंदर। नेगेटिव मार्किंग वन बाय थ्री है, इसको ध्यान रखें, पेपर ATTEMPT करते वक्त इस बात का जरूर ध्यान रखें। अब वो आप लोग ध्यान जब ही रख पाएंगे जब आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएंगे। जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे अपने आप लोग आप समझ पाएंगे कि आप लोगों को किस तरीके से पेपर को ATTEMPT करना है। वरना आप लोग अगर इस तरीके से सी बी टी वन है अभी ये, अगर इसमें आप लोग अगर अच्छी तरह स्कोर नहीं कर पाए तो आप लोगों को सेकंड चांस नहीं दिया जाएगा। इस चांस में आप लोगों को ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों को टॉप करना है या फिर आप लोगों को सबसे आगे पहुंचना है, और इसमें सिर्फ आप लोगों को पास होना है, ये आप लोग ध्यान रखें। ये सिर्फ आप लोगों के लिए सिर्फ पास होने के लिए है, इसमें आप लोगों को सिर्फ उन कैंडिडेट से बाहर निकलना है जो कैंडिडेट्स बिल्कुल भी तैयारी नहीं कर रहे हैं। तो उसके लिए आप लोग ज़्यादा इसकी कट ऑफ नहीं जाएगी, सभी की कट ऑफ आप लोग की नॉर्मल कट ऑफ जाएगी।
आप लोग की कट ऑफ में देख सकते हैं, आप लोग कैंडिडेट्स को इतने ज़्यादा कैंडिडेट्स को बुलाना है तो आप लोग अगर 70 भी ATTEMPT करोगे तो आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा NORMALISATION के बाद। तो कोशिश करें कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ATTEMPT ना करें, बिल्कुल भी तुक्के ना लगाएं, आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो। इसके बाद सी बी टी टू जो एग्जाम है उसके अंदर आप लोग जितना रिस्क लेना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं, उसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के स्कोर। आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर बनाना है, उसके लिए आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी। ये पेपर आप लोग का ऐसा है कि आप लोगों को सिर्फ इसमें उस भीड़ से बाहर निकलना है जो बिल्कुल भी तैयारी नहीं कर रही है। तो दोस्तों कोशिश करें कि ज़्यादा आप लोग ATTEMPT ना करें और ज़्यादा नेगेटिव मार्किंग के चक्कर में ना आए। NORMALISATION फैक्टर आएगा तो आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। अगर आप लोगों की हार्ड शिफ्ट भी हुई और आप लोगों ने कम भी ATTEMPT किया है तो आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, एक डिटेल वीडियो थी आप लोगों को बताने के लिए किस तरीके से आप लोगों को ATTEMPT करना है, कितने क्वेश्चंस आप लोगों को ATTEMPT करने हैं। बाकी दोस्तों अगर आप लोग RRB NTPC के लिए अप्लाई किए हैं, एग्जाम दे रहे हैं, एग्जाम दे चुके हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेगुलर एनालिसिस की रिपोर्ट आप लोगों को कट ऑफ के रिगार्डिंग और आप लोगों को सभी नोटिस लगातार ssc exam warrior channel पर मिलते रहेंगे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।